दोस्तों मैं हूँ डुक्टर अम्रीश खारी आपका अपने यूट्यूब चैनल डुक्टर खारी पर स्वागत करता हूँ आज की इस वीडियो में हम SBL के एक ऐसे प्रोडेक्ट के बारे में बात करेंगे जो आपके लिए बहुत लाब दायक हो सकता है इस दवाई का नाम है SBL Phytolakaberry Tablets दोस्तों ये होमियोपेति की एक दवाई होती है जिसे tablet form में SBL कमपनी मुनाती है इस वीडियो में हम इस दवाई का रिव्यू करेंगे जानने के लिए वीडियो पूरा देखें दोस्तों Phytolakaberry Tablets Obesity के के केस में पेशेंट को दी जाती है यानि मोटापे के क इसमें इंडिया में लगभग 80% लोगों को मोटापा है अगर उनका BMI कल्कुलेट किया जाए तो उनका BMI बढ़ा हुआ आता है BMI एक बोडी मास्क इंडेक्स होता है जिसमें हाइट और वजन के हिसाब से पेशेंट का BMI केलकुलेट होता है अगर 25 से जादा आता है तो प portion का सिकार हो सकते हैं 25 से 30 के बीट में overweight के case आते हैं और 30 से ज्यादा पर मोठापा ज्यादा होने की चांस बढ़ जाते हैं ऐसे में आपको अपना मोठापा गंट्रोल करना होगा दोस्तों मोठापे के ऐसे केस जहां patient ज्यादा घाना घाता है और पेशेंट की एक्सराइज कम रहती है यह एलिए फीजिकल वर्क बहुत कम रहता है जिसके कारण पेशेंट जादा केल्टी बर्न नहीं कर पाता है और बजन बढ़ना शुरू हो जाता है. फैट आनी शुरू हो जाती है सबसे पहले हमारे पेट पर यानि बैली पर पेशन्ट को फैट दिखती है उसके बाद धीरे धीरे लगबग कमर पर गरदन पर और फेस पर दिखनी शुरू हो जाती है यह केस जाजर महिलाव में देखने को मिलते हैं दिलिवरी के बाद अक्सर ऐसे पेशन्ट देखने को मिलते हैं जिनका वजन बढ़ना शुरू हो जाता है या फिर कुछ बिमारिया होती हैं जिनके कारण पेशन्ट का वजन बढ़ना शुरू हो जाता है जैसे थाइरोड डिसोडर भी हो सकता है या किसी भी होर्मोन्स के इं देखने को मिल सकता है इसलिए आप अपना लाइफ स्टाइल सही रखें क्योंकि मोटा पे के कारण आपको कुछ बीमारिया भी हो सकती है यानि इसके रिस फेक्टर भी बहुत रहते हैं जैसे डाइबटीज यानि पेशेंट को सुगर हो सकती है कार्डियो वैस्कुलर डिजी सकती है या फिर कैंसर भी हो सकता है जैसे महिलाव में ब्रेस्ट कैंसर देखने को मिलता है दोस्तों ऐसे में आप SBL की फाइटोलाका बेरी टैबलेट्स ले सकते हैं यह दवाई किसी भी टाइप के साइड इफेक्ट हमारे शरीर में पैदा नहीं करती है और इस दवाई की होती है कि जब तक आप उन्हें खा रहे हो तब तक वजन कम करती रहती है जैसे उन्हें छोड़ देते हो तुरंत वजन बढ़ना शुरू हो जाता है दवाई के साथ साथ दोस्तों आपको फिजिकल वर्क भी थोड़ा बहुत करना होगा और अपनी डाइट भी हेल्दी करना होगा इसके लावा चोक्लेट्स और शराब का सेवन या स्मोगिंग करते हैं तो उन सब का भी फरेज करना होगा दोस्तों एस बील फाइटोला का बेरी टैबलेट की डोज की बात की जाए यानि इस दवाई को कैसे लिया जाता है दोस्तों वैसे तो इस किसी भी दवा आपको रिजल्ट्स मिलने शुरू हो जाते हैं तो धीरे धीरे इसकी डोज कम कर देनी चाहिए यानि जैसे ही आप दिन में तीन टाइम इसे दो दो टैबलेट करके ले रहे थे तब इसकी एक गोली दिन में तीन टाइम लेनी शुरू कर दें दोस्तों गर आप लंबे समय स मोटा पेसे पीडित हैं और आप इसका होमियोपेटी ट्रीट्मेंट चाहते हैं या डोक्टर की सलहा लेना चाहते हैं तो दिये गए वोट्स अप नमबर पर हमसे संपरकर इलाज या सलहा ले सकते हैं वीडियो देखने के लिए धन्यावाद चैनल को सब्सक्राइब करें क मोमेंट सेक्शन में बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसी लगती हैं थैंक यू